वर्सों से मार्केट में ट्रस्टेबल ब्रांड रहे बजाज ने अपने पॉपुलर स्कूटर चेतक के इलेक्ट्रिक स्कूटर को पेश कर दिया है और अब आपके निरेश शोरूम पर ये एवलेवल हो चुका है और अगर आप बजाज के इस मोस्ट पॉपुलर स्कूटर को लेना चाहते हैं इलेक्ट्रिक सेग्मेंट में मोस्ट पावरफुल और इस्टैलिस लुक के साथ में अच्छे खासे माइलेज में तो आप देख सकते हैं शांदार look के साथ में और जानदार features के साथ और कैई segment first features के साथ będzaj इंडिया ने अपने बजाज चेतक के electric variants को पेश किया है और premium edition पूरी तरह से metal body के साथ में लाया गया है शांदार look के लिए sleek appearance है साथी headlamp, gashing, blinkers और central trims charcoal black finish और स्कूटर में प्रीमियम फील्ड देने के लिए बिग ओल कलर LCD डिस्पले कंसोल है और कलर ओप्संस के लिए 3 विकल्प आपको मिलेंगे और बजाचे तक इलेक्ट्रिक स्कूटर के पावर ट्रेन में 3 किलोवाट वाला लिथियम आयन बैंटरी पैक है जिसमें 3.8 किलोवाट इलेक्ट्रिक मोटर है और ये पावर पैक 1400 रपीम पर 16 एनम का टॉर्क जनरेट करता है दो राइडिंग मोट हैं इको और स्पोर्ट इको मोट में सिंगल चार्ज में 95 किलोमेटर स्पोर्ट मोट में 85 किलोमेटर तक की रेंज देता है और दोस्तों यहाँ पर इलेक्ट्रिक वहानों में पकड़ बनाने के लिए बजाज ने इलेक्ट्रिक मोबिलिटी स्टार्ट यूलू के साथ में एक साज़ेदारी की है और बजाज ओटो की पूर्ण स्वामित वाली सहाय कंपरी बजाज चेतक टेकनलोजी लिमिट्टिट के साथ में काम किया जा रहा है और फिलाल मार्केट में इलेक्टिक सेगमेंट के स्कूटर्स में बजाज चेतक ने सेल्स में आखड़े आए हैं उनके अनुसार बजाज चेतक मार्केट में अच्छा खासा रेस्पॉंस ले रहा है और अगर आपके पास में बजाज इलेक्ट्रिक के शोरूम एविलेबल नहीं है तो आप चैनल से इनफर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं अपने डिस्ट्रिक को शेयर करके बात करेंगे इसके अन्य फीचर्ण्स के बारे में तो बजाज स्कूटर्ज ऐलेक्ट्क चेतक में आपको सेफटी के लिए फ्रेंट में डिस्ट बेक और रिर में ड्रम ब्रेक मिलता है और बजाज चेतक EV में सबी LED लाइटिंग और टर्स सिगनल दिये गए हैं और बजाच्चे तक जो की एक समय हर घर की खास पहँचान था और अब इसके EV वर्जन को भी कश्मर्स द्वारा काफी पसंद किया जा रहा है इसके स्टैलिस डिजाइन के साथ में धाकर सेफटी फीचर्स के खारण और ये दमदार स्कूटर एक बार फुल चार्ज होने पर करीम 90 किलोमेटर तक चलता है और सड़क पर 63 किलोमीटर तक की टॉप स्पीड देता है पास गंटे में बेंटरी फुल चार्ज हो जाती है और इसके पर इस स्कूटर में आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी 4 किलोवाट की बैंटरी मिलती है और बात करें मार्केट में सीधे कंपेटिशन की तो बजार में ये स्कूटर एथर 450 और ओकिनाबा आई प्रेसाइस को टकर देता है बजाज के मुकाबले एथर 450 में केवल 75 किलो मीटर पर और की टॉप स्पीड देता है इसमें बैटरी 5.25 गंटे में फुल चार्ज होती है इसकी सीध हाइट 765 mm है जिससे कम हाइट वाले लोग भी इसे आसानी से चला सकते हैं और बजाज चे तक इलेक्टिक स्कूटर का एक प्लस पॉइंट या में रेसीपी यह भी है कि यह देश का एक मातर ऐसा इलेक्टिक स्कूटर है जिसमें फुल मेटलिक पॉड़ी दी गई है टॉप स्पीड 70 km तक है लुक भी इसका मार्केट में एवलेबल सभी इलेक्टिक स्कूटर के मुकाबले काफी आकरशक है तो आप इसे एक बार देख सकते हैं और एक और मै टेस्ट वर्जन से आप 108 km तक की रेंज भी ले सकते हैं अन्य फीशर्स की बात करें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी इसके लाबा गैट ओवर दा एयर अपडेट गैट टेमपर अलर्ट्स और चार्ज आप कर सकते हैं इस टेंडर्ड 5 एंपियर के अपने नॉर्मल घरेलू प्लग से चार गंटे में आप फुली चार्ज कर सकते हैं 100% 108 km तक चला सकते हैं स्टाइटिंग रेंज की बात करें 1.30 लाग तो कुल मिलाकर अब आप एलेक्टिक सेग्मेट में भी एक मजबूत बॉर्डी के स्कूटर्स को पर्चेज कर सकते हैं बजाज के शे तक के अव अब आप बजाज अंडिया अपने सर्विस नेटवर्क का भी तेजी से विस्तार कर रहा है फिलाल में 300 प्लस सर्विस नेटवर्क चेन हैं जिसमें कि आपको बजाज के इन स्कूटर्स की सर्विस एविलेबल होगी और इसके अलाबा अगर आप बजाज के इस अब आप भी चैनल के साथ कनेक्ट होकर चैनल को सबस्क्राइब करके अपनी सभी इंपोर्टेंट क्वैरी का लाइबली सॉलूशन ले सकते हैं हमारे इंस्टाग्राम या फिर यूट्यूब कमेंट्स बॉक्स से भी ओनली विदिन 24 होर्स में तो मिलते हैं एक्स्ट कर दोस्तों